हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। ये वीडियो उनके लिए होने वाली है जो यहाँ पे पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे HSSC Haryana staff selection commission की तरफ से अपडेट जो है वो अनाउंस हुई है। यहाँ पे क्या पोस्ट, यहाँ पे कांस्टेबल की पोस्ट के लिए है, मेल फीमेल्स दोनों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, सैलरी अच्छी खासी मिल जाएगी, पोस्ट भी अच्छी है। अब यहाँ पे बाकी ए टू जेड सब चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ डिटेल्स में, तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपडेट है HSSC Haryana staff selection commission की तरफ से। एडवर्टाइजमेंट नंबर है यहाँ पे 14/2024 और एक दूसरा भी एडवर्टाइजमेंट जो है वो इन्होंने जारी किया है। दोनों अलग-अलग पोस्ट के लिए है। फर्स्ट जो है वो 14/2024 है और सेकंड यहाँ पे 15/2024 है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों एडवर्टाइजमेंट को जो है वो आपको चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे दोस्तों जो डेट ऑफ पब्लिकेशन है वो 16 अगस्त 2024 है। स्टार्टिंग डेट यहाँ पे 10 सितंबर है और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पे 24 सितंबर 2024 रहने वाली है। अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे online applications are invited for direct recruitment. अब डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन जो इनवाइट की गई है। 5600 यानी 5600 पोस्ट है पुलिस डिपार्टमेंट में फ्रॉम the. अब यहाँ पे कॉमन एलिजिबिलिटी सीईटी के बेस पे यहाँ पे जो है वो सिलेक्शन होगा of group C qualified candidates against advertisement number. Okay, अब यहाँ पे आपको आपको स्टार्टिंग और लास्ट डेट दी है कि किस डेट से किस डेट तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो 10 सितंबर से लेके 24 सितंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे थ्रू यूआरएल एड्रेस आपको दिया है एप्लीकेशन, यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए यहाँ पे आपको शो हो जाएगा ADV one four two zero two four dot, तो ये आपको एक यूआरएल एड्रेस दे रखा है, यहाँ पे जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे कैटेगरी वाइज इन्होंने जो है वो पोस्ट बताई है। तो कैटेगरी 1 में यहाँ पे 4000 पोस्ट है मेल कांस्टेबल के लिए जनरल ड्यूटी, उसका का, आपको कास्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे शो हो रहा होगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। सेकंड जो कैटेगरी है जिसमें 600 पोस्ट है फीमेल कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के लिए, उसका भी कास्ट वाइज यहाँ पे आपको पूरा वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन शो हो रहा होगा। थर्ड नंबर पे है 1000 post of male constable Indian reserve battalions के लिए, उसका भी कास्ट वाइज यहाँ पे आपको डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा होगा। अब दोस्तों इसमें जो मैंने जैसा कि आपको कहा कि इसमें दूसरी एडवर्टाइजमेंट भी यहाँ पे जो है इन्होंने पब्लिश की है, जिसके लिए यहाँ पे अलग से एक पोस्ट यहाँ पे आपको दिखाई है। तो वो दोस्तों सेम सब कुछ रहने वाला है, जो एप्लीकेशन डेट है, पब्लिकेशन डेट है, स्टार्टिंग लास्ट डेट वगैरह सब कुछ यहाँ पे सेम रहेगा। कुछ यहाँ पे जो है वो सिमिलरिटीज है और कुछ यहाँ पे जो है वो चेंज है। क्या चेंज होगा वो मैं आपको बता दूंगा।
तो यहाँ पे जो पोस्ट है वो है 66 पोस्ट मेल कांस्टेबल के लिए माउंटेड आर्म्ड पुलिस के लिए है। इसका भी कास्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा। सभी के लिए दोस्तों यहाँ पे पे स्केल जो है वो सेम रहने वाले हैं। आपको लेवल थ्री का यहाँ पे पे स्केल देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे 21,700 आपको मिल जाएगा। एज यहाँ पे आपको 18 टू 25 मिले आपकी एलिजिबल हो। अगर आपकी एज ग्रुप, अगर आप इस एज ग्रुप में आते हो 18 से 25 में, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। On the first day of the month in which the applications are invited for recruitment of constable, that is on first September तक आपको यहाँ पे जो अपनी एज है वो काउंट करनी है। अब यहाँ पे जो रिलैक्सेशन है वो भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा, जो एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स रहता है, तो यहाँ पे रिलैक्सेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे सिलेक्शन की बात करें तो क्वालिफाइंग टेस्ट रहेगा जो कि रहेगा सीईटी, जिसमें नॉलेज टेस्ट होगा। फिर सेकंड स्टेज में यहाँ पे पीएमटी होगा, थर्ड स्टेज में यहाँ पे फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जिसमें आपकी रेस डिस्टेंस होगी और क्वालिफाइंग टाइम जो है वो आपका यहाँ पे देखा जाएगा। तो यहाँ पे आपको टेबल शो हो रहा होगा जिसमें आपकी रेस डिस्टेंस है, मेल्स के लिए है, फीमेल्स के लिए है और एक्स सर्विसमैन के लिए, और कितना टाइम में आपको इसे क्वालिफाई करना है ये भी आपको यहाँ पे शो किया है। नॉलेज टेस्ट का वेटेज यहाँ पे आपका रहेगा 94.5%। ओके, तो यहाँ आपका नॉलेज टेस्ट का ये आपका वेटेज रहेगा। अब यहाँ पे एडिशनल वेटेज है, थ्री मार्क्स उसके रहेंगे, एनसीसी सर्टिफिकेट है अगर आपके पास तो उसके लिए है। फिर आपका सिलेबस फॉर नॉलेज टेस्ट क्या रहेगा, तो यहाँ पे आपको सिलेबस शो हो रहा होगा कि क्या क्या इसमें सिलेबस रहेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इसमें जो है क्वालिफिकेशन क्या है। तो क्वालिफिकेशन हम यहाँ पे भूल गए थे, तो क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस टू यानी ट्वेल्थ पास अगर आपने किया है और मैट्रिक में आपके हिंदी या संस्कृत एक सब्जेक्ट होना चाहिए और नो एक्स्ट्रा वेटेज आपको मिलेंगे। हायर एजुकेशन के लिए कोई आपको एक्स्ट्रा वेटेज यहाँ पे प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे। तो बेसिकली यहाँ पे आप ट्वेल्थ पास जो है वो एलिजिबल है, बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है फ्रेशर्स के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो सिलेबस है वहाँ पे अब बात हो रही थी, तो सिलेबस आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा कि क्या क्या इसमें सिलेबस रहने वाला है, किस तरह का पैटर्न होगा। तो पैटर्न आपके यहाँ पे O M R based question होंगे, इंग्लिश और हिंदी में होंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है रॉन्ग आंसर के लिए। दोस्तों बहुत ही ये इसका प्लस पॉइंट रहने वाला है। अब यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 होंगे, जो कि 0.945 का एक, एक मार्क यानी एक ये क्वेश्चन इतने मार्क का रहेगा, 0.945 मार्क का एक क्वेश्चन रहेगा। तो यहाँ पे टोटल जो वेटेज होता है 100 क्वेश्चन का वो 94.5 मार्क्स यहाँ पे रहते हैं। इसके लिए आपको टोटल टाइम जो है वो पेपर के लिए 100 प्लस 5 यानी 105 मिनट्स आपको मिलेंगे, इंक्लूडिंग द 5 मिनट्स जो आपको ये इंक्लूड रहेंगे फाइव मिनट्स जो भी है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि यहाँ पे एग्ज़ाम है, अब एग्ज़ाम के जो आपने सब्जेक्ट्स यहाँ पे देखोगे, ओके, जो भी सब्जेक्ट्स यहाँ पे रहे होंगे वो सभी सब्जेक्ट्स यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट्स यहाँ पे कवर्ड करेंगे हमारे एक्सक्लूसिव प्रिपरेशन पैक में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको Aptitude और Reasoning के लेक्चर्स मिल जाएंगे, All-in-One Notes मिल जाएगा और यहाँ पे इसी के साथ आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे जो आपको रियल एक्सपीरियंस कराएंगे एग्जाम्स के। तो दोस्तों यहाँ पे ये एग्ज़ाम जो है इसमें तो हेल्प करेगा ये मटेरियल, लेकिन बाकी जो गवर्नमेंट एग्जाम्स है, अगर आप किसी और गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसमें भी आपको हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों अभी इसमें स्पेशल ऑफर चल रहा है जो कि लिमिटेड टाइम के लिए है, तो ये ऑफर कभी भी खत्म हो सकती है। दोस्तों ऑफर खत्म होने से पहले पहले आप इसमें एनरोल कर लेना, इसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और तो और अगर आप इसकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट चाहते हो तो इसकी लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पे जाके आप इसकी फुल डिटेल ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आ, कैसे अप्लाई करना है वगैरह वगैरह यहाँ पे और चीज़ें भी हैं, तो यहाँ पे आपको पहले पूरी एडवर्टाइजमेंट, इंस्ट्रक्शंस, गाइडलाइंस वगैरह पहले पढ़नी है, फिर ही जाके आपको यहाँ पे एप्लीकेशन जो है वो सबमिट करनी होगी। तो यहाँ पे जो भी मैंने यूआरएल आपको प्रोवाइड किया था उस यूआरएल पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, किस पोस्ट की अप्लाई कर रहे हो और वगैरह, आपको सभी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स जो है वो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट जो है वो दे रखी होगी, ये भी आपको अपलोड करने होंगे। तो ये सभी स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं इसमें एप्लीकेशन करने के लिए, इसमें अप्लाई करने के लिए। और दोस्तों यहाँ पे और भी गाइडलाइंस और इंस्ट्रक्शंस है वगैरह हैं, अगर आप चाहो तो इसको भी रीड कर सकते हो। तो दोस्तों ये पूरी अपडेट को हमने कवर किया है इस वीडियो में। I hope कि यहाँ पे आपको सब कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर आपको यहाँ पे कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर से कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।